Hello everyone, welcome to Pawan Wagh Academy, myself Karuna Joshi. तो हम देख रहे हैं आपका चैप्टर नंबर 13 जिसका नाम है Amines. तो Amines में हमने प्रीवियस लेक्चर में Preparation मेथड ऑफ Amines का पार्ट स्टार्ट किया था। तो हमने टोटल 5 6 कुछ प्रिपरेशन मेथड स्टार्ट की थी। जो हमने पहली प्रिपरेशन मेथड देखी थी उसका नाम था by ammonolysis of alkyl halide. Then जो सेकंड प्रिपरेशन मेथड थी उसका नाम था reduction of nitro compound. Then उसके बाद देखा था हमने reduction of alkyl nitrile. Then fourth देखा था रिडक्शन ऑफ अमाइड्स के बारे में। Then fifth preparation method देखी थी जिसका नाम था गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस। ठीक है, तो आज के लेक्चर में, आज के पार्ट में हम स्टार्ट करने वाले आपकी last preparation method for amines के लिए। तो जो लास्ट प्रिपरेशन मेथड हम देखने वाले उसका नाम है Hofmann degradation, Hofmann degradation reaction. Okay, next preparation का नाम है हॉफमन डिग्रेडेशन रिएक्शन। इस वाले प्रिपरेशन मेथड को बहुत सारे नाम से, बहुत सारे वो नाम भी देख लेते हैं हम। ठीक है, हॉफमन डिग्रेडेशन रिएक्शन को हम जो अगेन कुछ और नाम से जानते हैं वो है आपके Hofmann bromamide, Hofmann bromamide degradation. Then next और एक नाम है उसके लिए, वो है आपका हॉफमन रीअरेंजमेंट, हॉफमन रीअरेंजमेंट। और एक नाम है उसके लिए हॉफमन हाइपोब्रोमाइड, हाइपोब्रोमामाइड डिग्रेडेशन। ओके, एंड और एक नाम है उसके लिए, वो है आपका स्टेप डाउन रिएक्शन। तो इतने सारे नाम से आपकी जो लास्ट प्रिपरेशन मेथड है उसके, जिसका नाम है हॉफमन डिग्रेडेशन रिएक्शन, उसको हम हॉफमन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन के नाम से भी जानते, हॉफमन रीअरेंजमेंट के नाम से भी जानते और हॉफमन हाइपोब्रोमामाइड डिग्रेडेशन के नाम से भी जानते और स्टेप डाउन रिएक्शन के नाम से भी जानते। इतने सारे नाम है एक प्रिपरेशन मेथड के, इतने सारे नाम दिए हैं। ठीक है, तो इतने सारे नाम दिए इस मेथड के, क्यों दिए इतने सारे नाम? क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ठीक है, आईएमपी कर करके रखो इस मेथड को, क्योंकि एग्जाम में डेफिनेटली पूछी जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है और उसके इतने सारे नाम से, ठीक है, और हर एक एग्जाम में अलग-अलग नाम से ये रिएक्शन पूछी जाती है, ठीक है। एक ही नाम नहीं आता है कॉन्स्टेंटली, जैसे जैसे ईयर बाद ईयर आपके नाम बदलते जाएंगे, इनमें से कोई भी नाम से ये प्रिपरेशन मेथड एग्जाम में पूछी जाती है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड है जो हमने इसके आगे की वाली जो प्रिपरेशन मेथड देखी थी वो थी आपकी गैब्रिल, एंड ये जो है आपकी हॉफमन डिग्रेडेशन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रिपरेशन मेथड से, तो इनको करके रखो, ठीक है। और इतने सारे नाम इसीलिए दिए क्योंकि ये हर साल पूछी जाती है, सिर्फ उसके नाम बदलते रहते, इन नामों में से कोई भी नाम उसको देते रहते, ठीक है। एग्जाम में एक ही नाम कांस्टेंट नहीं आता है, वो चेंज होते रहता है। नेक्स्ट देखते हैं हम, ये नाम भी ध्यान में रखो ताकि कोई नाम अगर आपने सिर्फ हॉफमन डिग्रेडेशन इतना ही नाम याद रखा है और अगर ब्रोमामाइड के नाम से आ गया फिर कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए पूरे नाम याद करो, यानी एग्जाम में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हर साल आता है, सिर्फ उसके नाम बदलते रहते, ठीक है, इसीलिए स्टूडेंट को कंफ्यूजन हो जाता है, तो इनके नाम भी ठीक से देखो। तो चलिए देखते हैं हॉफमन डिग्रेडेशन रिएक्शन में होता क्या है। उसका जो नाम है हॉफमन ब्रोमामाइड, उसके थ्रू आपको पता चल जाएगा, लाइक ब्रोमामाइड है, ब्रोमामाइड वर्ड में क्या है, ब्रोमामाइड, यानी आपको ब्रोमामाइड वर्ड से डिसाइड होगा कि वहां पे ब्रोमीन ग्रुप भी होगा, क्योंकि ब्रोमा बोला है तो ब्रोमीन भी है, एंड लास्ट में अमाइड बोला है मतलब अमाइड ग्रुप भी है, bromine and amide group consider होगा, ठीक है, तो बन जाएगा ब्रोमामाइड का कंपाउंड। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे रिएक्शन कैसे होगी। सबसे इंपॉर्टेंट बात, पहले लेना है आपको अमाइड का कंपाउंड, तो ये लिया हमने यहाँ पे अमाइड, ठीक है, ये वाला कंपाउंड है आपका अमाइड का। अमाइड के साथ रिएक्शन करने वाले हम यहाँ पे, अमाइड के साथ रिएक्शन होगी ब्रोमीन की, तो ब्रोमीन लेंगे हम यहाँ पे बी आर टू, ठीक है, उसके साथ और एक कंपाउंड की रिएक्शन होने वाली है, वो है आपका के ओ एच, ठीक है, एक्वियस नेचर में आपको लेना है के ओ एच का कंपाउंड। देन अभी देखो यहाँ पे होगी हीटिंग, हीटिंग देने के बाद प्रोडक्ट क्या बनता है वो देखो। यहाँ पे क्या किया हमने, अमाइड का कंपाउंड लिया, अमाइड के कंपाउंड के साथ लिया बी आर, बी आर का मतलब क्या होता है यहाँ पे ब्रोमीन, ठीक है, एंड यहाँ पे लिया है के ओ एच, वो है आपका पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, यहाँ पे लिया है हमने पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। अभी रिएक्शन देखो, ठीक से अंडरस्टैंड कर लो क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और एग्जाम में आती ही आती है, इसलिए इसके जो कंसेप्ट है वो अभी क्लियर कर लो, ठीक है। थोड़ा कंफ्यूजन वाला स्ट्रक्चर होता है, इसका प्रोडक्ट होता है, प्रॉब्लम आता है थोड़ा स्टूडेंट्स को, लेकिन अगर आप ठीक से देखोगे तो वो कंफ्यूजन भी आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले हमने अमाइड लिया, अमाइड के साथ लिया ब्रोमीन का कंपाउंड, उसके साथ अगेन लिया है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का कंपाउंड, ठीक है। तो यहाँ पे देखते जो भी आप पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का कंपाउंड वहाँ पे लेने वाले हो तो वहाँ पे एक बात ध्यान में रखना, जो भी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड हम रिएक्ट करने वाले उसके लेंगे हम टोटल फोर कंपाउंड्स। फोर कंपाउंड्स क्यों लिए वो भी समझ में आ जाएगा। फोर कंपाउंड्स हमने रिएक्शन बैलेंस करने के लिए लिए, तो यहाँ पे रिक्वायर्ड है कि आपको फोर कंपाउंड्स लेने पड़ेंगे, ठीक है। फोर कंपाउंड्स लेंगे हम पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के, फोर कंपाउंड ले लिए हमने KOH के। तो अभी देखो रिएक्शन कैसे फॉर्मेशन होती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, अमाइड लिया हमने, अमाइड के साथ रिएक्शन की ब्रोमीन की, देन उसके साथ रिएक्शन की पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की। तो अभी देखो यहाँ पे होता क्या है एक्चुअल में, यहाँ पे क्या करना है हमें, अमाइन प्रिपरेशन मेथड देख रहे हैं, ठीक है। अमाइन का प्रिपरेशन मेथड देख रहे हैं तो अमाइन फॉर्मेशन होना चाहिए। तो अमाइन का फॉर्मूला तो हमें पता हो चुका है, ठीक है। अभी इतने सारे प्रिपरेशन मेथड देखे, उसका इंट्रोडक्शन देखा, क्लासिफिकेशन देखा, तो अभी तो अमाइन का फॉर्मूला पता होना ही चाहिए, ठीक है। तो अमाइंस का फॉर्मूला क्या है, आर एन एच टू, ठीक है। तो आर एन एच टू के फॉर्मेट में हमें स्ट्रक्चर आना चाहिए, प्रोडक्ट मिलना चाहिए। तो वो कैसे मिलेगा वो देखो। यहाँ पे अगर ये आर एन ये एन एच टू हम साथ में मिला दे तो चलेगा क्या? ऑब्वियसली चलेगा, हमें सिर्फ अमाइन बनाना है, ठीक है। तो अमाइन देखो कैसे बनाते हैं हम यहाँ पे, यहाँ से लिया हमने आर का कंपाउंड और यहाँ से लिया हमने एन एच टू का कंपाउंड, ठीक है। इन दोनों को हमने मिला दिया भाई। यहाँ पे लिया हमने आर का कंपाउंड, यहाँ पे लिया हमने एन एच टू का कंपाउंड, दोनों को मिला दिया हमने, ठीक है। तो मिला के क्या बन गया इधर, आर एन एच टू, ये वाला कंपाउंड बन गया आपका अमाइन का, ठीक है। ये वाला कंपाउंड बन गया अमाइन का। नेक्स्ट क्या होता है वो देखो, अमाइन तो बन गया, अभी प्रोडक्ट भी बनाते हैं आगे, प्रोडक्ट बन गया, बाय प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे है आपका बी आर टू का कंपाउंड एंड यहाँ पे दिख रहे हैं आपको फोर के ओ एच का कंपाउंड। तो फोर के ओ एच के अंडर में के कितने हैं भाई, फोर के है। तो उन फोर के में क्या करेंगे हम पता है, यहाँ पे लेंगे हम ट्वाइस के ऊपर, ठीक है। ट्वाइस के लिया हमने ऊपर, ट्वाइस के लेंगे हम नीचे, डिवाइड कर दिया हमने, स्प्लिटिंग कर दिया ताकि इजियर हो जाए, ठीक है। तो स्प्लिटिंग कर दिया हमने ऊपर नीचे। तो यहाँ पे है बी आर के दो मॉलिक्यूल्स, यहाँ पे है के के दो मॉलिक्यूल्स, मतलब पोटेशियम के दो मॉलिक्यूल्स। तो यहाँ से आपका ट्वाइस के बी आर चला जाएगा बाय प्रोडक्ट में, तो भेज दो उसको भी, ये चला गया इधर ट्वाइस के बी आर, ओके। सेकेंड वाला आपको बाय प्रोडक्ट मिल गया। देन नेक्स्ट चलते, अभी भी रिएक्शन कंप्लीट नहीं हुई है क्योंकि कुछ तो इम्बैलेंस है भाई वहां पे, तो वो बैलेंस करना पड़ेगा। अमाइन का कंपाउंड मिल गया, के बी आर का कंपाउंड मिल गया। आगे देखो क्या क्या बचा है अभी। ये वाले कंपाउंड में आपका सी ओ बचा है, ये वाला कंपाउंड तो हो गया। इधर वाले कंपाउंड में देखो क्या क्या बचा है। इधर वाला जो कंपाउंड है इधर बचा है आपका ट्वाइस के का कंपाउंड, ठीक है। नेक्स्ट और क्या बचा है उसके पास, फोर ऑक्सीजन बचे हैं। देन नेक्स्ट क्या बचा है, फोर हाइड्रोजन्स भी बचे हैं।
तो इतने कंपाउंड्स बचे हैं हमारे, ठीक है। दो के के कंपाउंड बचे हैं, फोर ऑक्सीजन बचा है एंड फोर हाइड्रोजन्स बचे इधर। टू के कैसे बचे, क्योंकि दो जो के थे हमारे, जो पोटेशियम था वो चला गया है बी आर के साथ, मतलब ये वाला इतना कंपाउंड हमारा बचा है एंड इधर के साइड में बचा है हमारा कार्बन और ऑक्सीजन। तो यहाँ पे देखो अभी कंपाउंड क्या बनाते हैं, यहाँ से लेंगे हम ट्वाइस के, ठीक है, ये लेंगे हम ट्वाइस के, यहाँ से लेंगे हम सीओ, ठीक है, यहाँ से लिया हमने सीओ, यहाँ से लिया हमने ट्वाइस के एंड उसके साथ कौन लेंगे हम और, यहाँ से लेंगे दो ऑक्सीजन, ठीक है, यहाँ से ये जो दो ऑक्सीजन है इधर वो और हमने डिवाइड कर दिया, ठीक है। यहाँ पे देखो ये जो फोर ऑक्सीजन है इनको हमने और डिवाइड कर दिया दो दो ऑक्सीजन में, तो ये वाले जो दो ऑक्सीजन है इधर के इसको भी वो साथ में ले लेगा, ठीक है, इसको भी उसने साथ में ले लिया, तो बन क्या जाएगा वो देखो, यहाँ पे है आपका के के कितने कंपाउंड से दो है, मतलब यहाँ पे आएगा के टू। देन नेक्स्ट यहाँ पे क्या था, सीओ था, तो यहाँ पे है सीओ। देन नेक्स्ट यहाँ से लिए हमने दो ऑक्सीजन, ठीक है, तो यहाँ पे क्या बन गया, यहाँ से लिए हमने दो ऑक्सीजन एंड यहाँ पे था सीओ, तो मिला के क्या बन गया भाई वहां पे सी ओ थ्री कंपाउंड बन गया, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी इसके पास एक ऑक्सीजन था, यहाँ से हमने दो ले लिए, मतलब एक और दो कितने बन गए, फिर तीन ऑक्सीजन बन गए। तो ये दो ऑक्सीजन्स, ये सीओ, ये ट्वाइस के चले गए साथ में, तो वहां पे बन गया आपका के टू सी ओ थ्री। उसका मतलब क्या होता है, पोटेशियम कार्बोनेट वहां पे प्रिपेयर हो गया। देन और रिमेनिंग कुछ तो बचा है भाई, अभी भी बैलेंस नहीं हुआ है, कुछ तो बचा है, क्या बचा है फिर वो देखो, यहाँ पे बचा है आपका ये दो ऑक्सीजन एंड यहाँ पे बचे फोर हाइड्रोजन्स, ठीक है, यहाँ पे बचे दो ऑक्सीजन्स, यहाँ पे बचे फोर हाइड्रोजन्स, तो इनको मिला के क्या कंपाउंड बनेगा भाई यहाँ पे, तो यहाँ पे बन जाएगा आपका ट्वाइस एच टू ओ का कंपाउंड, ठीक है। थोड़ा सा डिफिकल्ट है अंडरस्टैंडिंग के लिए, लेकिन यहाँ पे ठीक से देखो क्या क्या किया है हमने यहाँ पे। सबसे इंपॉर्टेंट बात, पहले R N H two amine बनाना था, तो ये वाले आर को ये वाले एन एच को हमने साथ में जोड़ दिया, तो यहाँ पे बन गया आपका अमाइन का कंपाउंड। नेक्स्ट क्या किया हमने वो देखो, यहाँ पे थे आपके बी आर के दो मॉलिक्यूल्स, यहाँ पे थे फोर पोटेशियम के फोर मॉलिक्यूल्स, ठीक है, बी आर के दो मॉलिक्यूल्स थे, पोटेशियम के फोर मॉलिक्यूल्स थे, तो पोटेशियम के जो फोर मॉलिक्यूल्स थे उनमें से हमने दो कंपाउंड्स लिए, दो के का मॉलिक्यूल लिया यानी पोटेशियम लिया, दो पोटेशियम को दो ब्रोमीन के साथ भेज दिया बाय प्रोडक्ट में, तो यहाँ पे बन गया ट्वाइस के बी आर. तो दो के के कंपाउंड तो बचे थे तो वो हमने नीचे लिख दिया, ठीक है, दो के के कंपाउंड बचे थे वो हमने नीचे लिख दिया। देन नेक्स्ट क्या किया हमने, जो रिमेनिंग बचा था उन सबको पहले लिख दिया। तो यहाँ पे आपका दो के के मॉलिक्यूल बचे थे पोटेशियम के, वो नीचे लिख दिए। यहाँ पे ऑक्सीजन बचे थे आपके टोटल फोर ऑक्सीजन, वो भी हमने नीचे लिख दिए रेड में। देन नेक्स्ट फोर हाइड्रोजन बचे थे तो ये भी हमने यहाँ पे लिख दिए, ठीक है, फोर हाइड्रोजन। एंड यहाँ पे आपका सीओ का कंपाउंड बचा था वो भी हमने नीचे लिख दिया। नेक्स्ट क्या किया हमने, ये वाला CO, ये वाला पोटेशियम के दो कंपाउंड्स एंड फोर ऑक्सीजन्स में से दो ऑक्सीजन्स, फोर ऑक्सीजन्स थे उनमें से दो ऑक्सीजन्स लिए और इन सबको एक साथ बाय प्रोडक्ट में भेजा, तो वो मॉलिक्यूल बन गया आपका के टू सी ओ थ्री। यहाँ पे था एक ऑक्सीजन, यहाँ पे दो डाले तो बन गया तीन ऑक्सीजन, तो मॉलिक्यूल बन गया आपका के टू सी ओ थ्री। एंड जो रिमेनिंग कंपाउंड बचा था आपका, फिर दो ऑक्सीजन बचे थे, दो तो इसके साथ चले गए, दो ऑक्सीजन बचे थे, फोर हाइड्रोजन बचे थे, तो उनको मिला के कंपाउंड बन गया आपका ट्वाइस एच टू ओ का, ठीक है। तो ये वाली रिएक्शन थी हमारी हॉफमन डिग्रेडेशन रिएक्शन, उसको हम हॉफमन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन भी बोल सकते, हॉफमन रीअरेंजमेंट रिएक्शन भी बोल सकते, हॉफमन हाइपोब्रोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन भी बोल सकते, या स्टेप डाउन रिएक्शन भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे देखो अभी क्या हुआ, एक ये तो हमने स्पेसिफिक रिएक्शन देख ली, अभी हम कुछ जनरल रिएक्शन देखी, स्पेसिफिक रिएक्शन भी देख लेते ताकि आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाए, ठीक है। तो चलिए देखते जनरल रिएक्शन के बाद स्पेसिफिक रिएक्शन क्या क्या हुआ है। जो जनरल में देखा वही स्पेसिफिक में होने वाला है। तो यहाँ पे लेंगे हम सी एच थ्री का कंपाउंड, उसके साथ लेंगे C H three C O N H two, ठीक है। ये वाले कंपाउंड का नाम आएगा फिर यहाँ पे एसीटामाइड। एसीटामाइड के साथ रिएक्शन होने वाली है। सिमिलरली वही कंपाउंड्स हमें नीचे लेने हैं बी आर टू। Then next यहाँ पे लेंगे हम four molecules of K O H, then next उसको देंगे हीट। तो यहाँ पे देखो जैसे जनरल रिएक्शन में दिख रहा है वैसे ही सिमिलरली हमें स्पेसिफिक रिएक्शन में भी करना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। वही करना है, यहाँ से भी क्या करना है हमें, ये वाले सी एच थ्री को उठाना है और उसको इस वाले एन एच टू के साथ भेज देना है भाई, ठीक है। इस वाले सी एच थ्री को उठाया, इस वाले एन एच टू के साथ उसको बाय प्रोडक्ट में प्रोडक्ट में भेजा, ठीक है। वो प्रोडक्ट बन गया फिर यहाँ पे C H three N H two का, ओके। उसका नाम क्या आ गया फिर यहाँ पे, मिथिलामाइन। नेक्स्ट देखो बाय प्रोडक्ट क्या क्या बनते हैं। नेक्स्ट क्या किया हमने यहाँ पे, ये वाले दो बी आर का कंपाउंड था यहाँ पे, ठीक है, ये वाले दो बी आर थे और यहाँ पे जो फोर पोटेशियम का कंपाउंड था, दो दो पोटेशियम ऊपर लिख दिए हमने, दो पोटेशियम नीचे लिख दिए, ठीक है। तो यहाँ से बी आर टू, यहाँ से दो पोटेशियम के कंपाउंड चले जाएंगे बाय प्रोडक्ट में, तो यहाँ पे कौन सा वाला कंपाउंड बन गया, और ट्वाइस के बी आर बन गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं और बचा क्या है। यहाँ पे बचे आपके, ये थे आपके दो पोटेशियम बचे थे, यहाँ पे बचे आपके फोर ऑक्सीजन्स, ठीक है। देन नेक्स्ट फोर हाइड्रोजन भी तो बचे हैं, ठीक है। और यहाँ पे बचा है कार्बन ऑक्सीजन। तो देन नेक्स्ट क्या करने वाले हम यहाँ पे वो देखो, यहाँ पे बचे थे आपके दो ऑक्सीजन्स, तो क्या करेंगे हम दो ऑक्सीजन में से उसको डिवाइड कर देंगे भाई। यहाँ पे है दो ऑक्सीजन्स, यहाँ पे लिखेंगे दो ऑक्सीजन्स, ठीक है। इन दो फोर ऑक्सीजन्स को हमने डिवाइड कर दिया। नेक्स्ट क्या करेंगे हम, ये वाले दो के को इस वाले दो ऑक्सीजन को लेकर इस वाले CO के साथ भेज देंगे उसको बाय प्रोडक्ट में, मतलब ये वाला जो रिमेनिंग बचा हुआ कंपाउंड था उसको भेजेंगे हम बाय प्रोडक्ट में। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा इधर वो देखो, K2, ये था K2, then ये था CO and उसके साथ और गए थे दो ऑक्सीजन्स, ठीक है। तो क्या मिला इधर, दो ऑक्सीजन्स गए तो ये ऑलरेडी एक था, दो और गए, CO3 बन गया। नेक्स्ट क्या हुआ वो देखो, then next जो रिमेनिंग बचा हुआ कंपाउंड है वो हमें लिखना है। तो यहाँ पे बचा हुआ ये वाला कंपाउंड है रिमेनिंग, फोर हाइड्रोजन्स में से तो क्या हुआ था, दो ऑक्सीजन ऊपर दो ऑक्सीजन नीचे चले गए, तो यहाँ पे ये वाला कंपाउंड बचा है, तो यहाँ पे क्या प्रिपेयर हो जाएगा भाई, ट्वाइस एच टू ओ, ठीक है। तो ये वाला कंपाउंड वहाँ पे प्रिपेयर हो गया। अभी देखो ये रिएक्शन तो हमने देख ली, बहुत सिंपल सी रिएक्शन है अगर ठीक से देखोगे तो, नहीं तो बहुत कंफ्यूजन होगा, ठीक है। नहीं तो आप बोलोगे मैडम हर रिएक्शन को ईजियर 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 बताती है, वैसा कुछ नहीं है। अगर आप ठीक से देखोगे, अंडरस्टैंड करोगे, फिर कोई भी चीज़ आपके लिए डिफिकल्ट नहीं होगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे एसिटामाइड लिया, एसिटामाइड के साथ हमने ब्रोमीन का कंपाउंड लिया, देन ब्रोमीन के साथ हमने KOH के फोर मॉलिक्यूल्स लिए। नेक्स्ट क्या हुआ, ये वाले सी एच थ्री को इस वाले एन एच टू से हमने यहाँ पे ज्वाइंट कर दिया तो बन गया आपका मिथिलामाइन। क्योंकि प्रिपरेशन मेथड किसकी है, अमाइंस की प्रिपरेशन मेथड देख रहे, तो यहाँ पे बन गया आपका मिथिलामाइन का कंपाउंड। नेक्स्ट क्या हुआ वो देखो, यहाँ से थे आपके फोर पोटेशियम का कंपाउंड, तो फोर पोटेशियम में से दो पोटेशियम को हमने इस वाले दो ब्रोमीन के कंपाउंड के साथ बाय प्रोडक्ट में भेजा, ठीक है। तो ये वाले दो कंपाउंड्स मतलब ट्वाइस के बी आर बन के चला गया बाय प्रोडक्ट में। देन नेक्स्ट क्या हुआ, यहाँ पे बचे थे आपके दो के, मतलब दो पोटेशियम। देन नेक्स्ट यहाँ पे थे आपके फोर ऑक्सीजन, उनमें से फिर हमने दो ऑक्सीजन ही उठाए एंड यहाँ पे ऑलरेडी था आपका सीओ का कंपाउंड, ठीक है। यहाँ पे फिर से देखो सीओ का कंपाउंड था बचा हुआ, यहाँ पे थे दो पोटेशियम बचे एंड यहाँ से फोर हाइड्रोजन फोर ऑक्सीजन थे, उनमें से क्या किया हमने, दो ऑक्सीजन को उठाया, ठीक है। और ये वाला कंपाउंड चला गया साथ में, मतलब बन क्या गया इधर के टू सी ओ थ्री का कंपाउंड बन गया। दो पोटेशियम बचे थे उसको लिया, फोर ऑक्सीजन्स में से हमने सिर्फ दो ऑक्सीजन्स को ही उठाया एंड इधर थे आपका सीओ का कंपाउंड, इनको मिला के क्या बन गया फिर के टू सी ओ थ्री का कंपाउंड बन गया। एंड देन जो रिमेनिंग बचा था आपका वो साथ में लिख दिया। फिर यहाँ पे बचे थे फोर हाइड्रोजन्स एंड यहाँ पे बचे थे दो ऑक्सीजन्स, तो मिला मिलकर क्या बन गया भाई वहाँ पे ट्वाइस एच टू ओ का मतलब वाटर मॉलिक्यूल का कंपाउंड बन गया। तो ये थी आपकी स्पेसिफिक रिएक्शन। और एक एग्जाम्पल लेके देखते, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है यार, करके जाना ये रिएक्शन। ये वाला कंपाउंड लिया हमने वन टू थ्री, थ्री कार्बन से एन एच टू ग्रुप से अटैच, तो इसका नाम क्या आएगा फिर यहाँ पे प्रोपामाइड, प्रोपैनामाइन, प्रोपामाइड।
ठीक है, अमाइड ग्रुप ज्वाइंट है तो प्रोपेमाइड। देन नेक्स्ट क्या होगा, यहाँ पे बी आर टू के साथ उसकी रिएक्शन होगी और के ओ एच लेंगे एक्वियस सॉल्यूशन में, फोर कंपाउंड्स लेंगे उसके, उसके ऊपर हीट देंगे। देन नेक्स्ट देखो क्या होगा, यहाँ से निकलेगा आपका C H, C H three, C H two and यहाँ से आएगा एन एच टू का कंपाउंड। क्योंकि हमें अमाइन का प्रिपरेशन करना है तो यहाँ से C H three, C H two और एन एच टू चले गए बाय प्रोडक्ट, प्रोडक्ट में प्रोडक्ट बन जाएगा वो। अमाइन का प्रोडक्ट बनाना है हमें तो C H three, C H two, N H two, ठीक है। तो ये हमें कंपाउंड मिल गया इधर, इसका नाम क्या आएगा फिर, इथिल अमाइन। ये वाला आपको प्रोडक्ट मिल गया। प्रोडक्ट तो मिल गया लेकिन बाय प्रोडक्ट भी लिखने हैं तभी आपको रिएक्शंस के फुल मार्क्स मिलेंगे। इतना नहीं चलेगा भाई कि हमने सिर्फ इथिल अमाइन प्रिपेयर कर दिया फिर आगे का कुछ अंडरस्टैंड नहीं हो रहा है तो छोड़ दिया हमने एग्जाम में, ऐसा नहीं होता है। फिर इसके टोटल आपको जितने मार्क्स होंगे वो नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ये मोस्टली आपके लिए थ्री मार्क्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसके लिए पूरी रिएक्शन करना और बाय प्रोडक्ट्स भी लिखना, तभी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो ये बन गया इधर इथिल अमाइन का स्ट्रक्चर। नेक्स्ट क्या हुआ इधर, ये थे आपके दो के, इधर हमने और दो के लिख दिए, मतलब फोर पोटेशियम्स थे तो दो ऊपर दो नीचे लिख दिए। देन यहाँ से चला गया ये ट्वाइस के बी आर का कंपाउंड, ठीक है, यहाँ से बाय प्रोडक्ट में चला गया ट्वाइस के बी आर। देन नेक्स्ट उसके बाद क्या हुआ, फिर ये दो के बचे थे, दो पोटेशियम बचे थे, दो पोटेशियम ने, पोटेशियम में क्या किया हमने, दो ऑक्सीजन्स उठाए उनको भी ऐड कर दिया एंड यहाँ पे सी ओ बचा था तो इन तीनों को हमने मिला दिया भाई, ठीक है। क्या बन गया फिर तीनों को मिला के के टू सी ओ थ्री, ठीक है, क्या बन गया के टू सी ओ थ्री का कंपाउंड बन गया के टू सी ओ थ्री, ओके। और कुछ तो बचा है उसको भी तो एडजस्ट करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आपके बचे हैं फोर हाइड्रोजन्स एंड दो ऑक्सीजन्स, ठीक है, फोर हाइड्रोजन्स एंड दो ऑक्सीजन्स को मिला के क्या बन जाएगा, ट्वाइस एच टू ओ का कंपाउंड बन जाएगा, ठीक है। तो ये थी आपकी हॉफमन डिग्रेडेशन रिएक्शन। थ्योरी कैसे लिखोगे वो भी देखो। When amide is react with, when amide is react with bromine and potassium hydroxide, it gives the formation of amine, it gives the formation of amine, ठीक है। आपकी लैंग्वेज में भी आप इस थ्योरेटिकल पैटर्न को लिख सकते हो, बहुत सिंपल सा है, अगर नाम लिख दिए तो थ्योरी भी आ जाएगी, कुछ नहीं करना है, सिर्फ रिएक्ट रिएक्ट करके जाना है और देन प्रोडक्ट का नाम लेना है, like amide is react with bromine and potassium hydroxide, it gives the formation of amine, ठीक है। बहुत सिंपल सी थ्योरी है और ये है आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रिपरेशन मेथड जिसका नाम था हॉफमन डिग्रेडेशन रिएक्शन। उसको आप हॉफमन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन के नाम से भी जानते हो, हॉफमन रीअरेंजमेंट के नाम से भी जानते हो और हॉफमन हाइपोब्रोमाइड के नाम से भी जानते हो एंड स्टेप डाउन रिएक्शन, ठीक है। स्टेप डाउन रिएक्शन क्यों बोला है वो भी तो पता होना चाहिए एंड डिग्रेडेशन वर्ड यूज किया है नाम में, वो देखो अभी क्यों यूज किया है। यहाँ पे अगर आप देखोगे जो आपका प्रोपेमाइड का कंपाउंड है, ठीक है, जो आपका प्रोपेमाइड का कंपाउंड है या आपका एसिटामाइड का कंपाउंड है, तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे जो आपका रिएक्टेंट है और जो रिएक्टेंट से जो प्रोडक्ट बना है, मतलब जो एसिटामाइड का कंपाउंड था, एसिटामाइड के कंपाउंड में टोटल आपका दो कार्बन्स का कंपाउंड था, वो यहाँ पे थे आपके दो कार्बन्स, और जब प्रोडक्ट बना है आपका मिथिलामाइन का तो वहाँ पे सिर्फ एक कार्बन का कंपाउंड दिखेगा। जब आपने एसिटामाइड लिया वो था आपका दो कार्बन वाला कंपाउंड, एंड उससे जो प्रोडक्ट बना है मतलब मिथिलामाइन का प्रोडक्ट बना है उसमें है सिर्फ एक कार्बन, मतलब दो कार्बन वाले कंपाउंड से जब एक कार्बन वाला कंपाउंड बन रहा है, मतलब कार्बन्स का क्या हो रहा है, डिग्रेड हो रहा है, कम हो गए कार्बन, डिक्रीज हो गए, रिड्यूस हो गए, इसीलिए उसको क्या बोल रहे हैं हम, डिग्रेडेशन। क्योंकि कार्बन्स जो रिएक्टेंट में थे वो थे दो, एंड जब उस रिएक्टेंट से जो प्रोडक्ट बना है तब वो एक कार्बन वाला प्रोडक्ट बना है, इसका मतलब उस रिएक्शन में कार्बन्स का डिग्रेडेशन हुआ है, कार्बन्स कम हुए हैं, रिड्यूस हुए। आप सिमिलरली प्रोपामाइड में भी देखोगे, इधर था आपका प्रोपामाइड रिएक्टेंट में, एंड जब आप प्रोडक्ट में जाओगे तब आपको यहाँ पे प्रोपामाइड दिख रहा था, यहाँ पे इथिलामाइन दिखेगा, मतलब तीन कार्बन वाले कंपाउंड से क्या बना, प्रोडक्ट कितने कार्बन वाला बना है, तो यहाँ पे प्रोडक्ट दो ही कार्बन वाला बना है, इसका मतलब यहाँ पे भी कार्बन्स का क्या हुआ है, डिग्रेडेशन हुआ है। इसीलिए हम रिएक्शन में क्या बोल रहे हैं, हॉफमन डिग्रेडेशन रिएक्शन, जिसके अंडर में कार्बन्स डिग्रेड होते जा रहे, रिड्यूस होते जा रहे, कम होते जा रहे, ठीक है। तो ये थी आपकी most important preparation method. Next part देखते हैं, यहाँ पे आपके सभी प्रिपरेशन मेथड Amines के लिए खत्म हो चुके हैं, अभी नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। तो चलिए गाइज नेक्स्ट टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। जो नेक्स्ट टॉपिक हमें देखना है, नेक्स्ट टॉपिक है फिजिकल प्रॉपर्टीज, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक का नाम है physical properties of amines. Amines के लिए हमें फिजिकल प्रॉपर्टीज देखनी है, फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ Amines. तो टोटल हमें Amines के लिए थ्री फिजिकल प्रॉपर्टीज देखनी है, तीन फिजिकल प्रॉपर्टीज देखनी है। जो सबसे पहले फिजिकल प्रॉपर्टी हम देखने वाले Amines के लिए वो होगी आपकी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। Then जो सेकंड प्रॉपर्टी देखेंगे हम फिजिकल प्रॉपर्टी, तो वो होगी आपकी बॉइलिंग पॉइंट, एंड जो थर्ड होगी वो होगी सोल्यूबिलिटी, ठीक है। तो ये तीनों प्रॉपर्टीज देखनी है हमें Amines के लिए। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस से। ये है आपका पहली फिजिकल प्रॉपर्टी, ठीक है, जिसका नाम है intermolecular forces. Intermolecular forces में क्या होता है, जो भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, जो भी कंपाउंड हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म कर, करेगा, ठीक है, कोई भी कंपाउंड हो सकता है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करेगा, तब उसमें क्या होना चाहिए, हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करनी है, यानी उसमें हाइड्रोजन तो होना चाहिए, ठीक है। हाइड्रोजन अगर होगा तो ही वो कंपाउंड हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म कर सकता है, सिंपल सी बात है। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस में क्या देखना है हमें, हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखनी है कि अगर कोई कंपाउंड हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करेगा तो उसके अंडर में हाइड्रोजन होना ही चाहिए, क्योंकि अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो कर रहा है तो हाइड्रोजन तो होना ही चाहिए। एंड हाइड्रोजन के अपोज में कौन होना चाहिए, तो वो होगा आपका इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम और कंपाउंड, ठीक है। इलेक्ट्रोनिगेटिव कंपाउंड होना चाहिए हाइड्रोजन के अपोज में।
तो हमें अमाइंस के कंसेप्ट के बारे में देखना है। तो अमाइंस में जो आपका NH का कंपाउंड होता है, जो आपके अमाइंस में जो NH का कंपाउंड होता है वो कैसे होता है, NH, ठीक है, ये वाला जो NH का कंपाउंड होता है इसके बीच जो बॉन्ड है NH का, NH का जो बॉन्ड है वो कैसा होता है, NH का ये है आपका polar compound, NH is a polar compound, ठीक है। पोलर कंपाउंड है, इसका मतलब क्या है भाई, एक के ऊपर होगा निगेटिव चार्ज, एक के ऊपर होगा पॉजिटिव चार्ज। NH है आपका पोलर कंपाउंड, और पोलैरिटी का मतलब क्या होता है, एक होगा आपका पॉजिटिव पोल, एक होगा आपका निगेटिव पोल। तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन होता है भाई वो हमेशा पॉजिटिव नेचर का होता है, एंड जो N है मतलब नाइट्रोजन है उसके ऊपर होंगे निगेटिव चार्ज, ठीक है। जो हाइड्रोजन होता है वो होता है पॉजिटिव, इसलिए उसके ऊपर लिखेंगे डेल्टा पॉजिटिव, एंड जो नाइट्रोजन होता है वो होता है आपका डेल्टा निगेटिव। नाइट्रोजन के ऊपर चार्जेस होंगे आपके डेल्टा निगेटिव के। तो जो NH का बॉन्ड है ये होता है पोलर कंपाउंड। पोलर कंपाउंड क्या शो करता है फिर, एक पे होंगे पॉजिटिव चार्ज, एक पे होंगे निगेटिव चार्ज। तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस हमें ये बता रहा है कि जो भी कंपाउंड होगा आपका, जो भी अमाइंस होंगे वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करेंगे, हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करेंगे। अगर वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो कर रहे इसका मतलब उसका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होगा ज़्यादा। तो चलिए देखते हैं हम कि अमाइंस में क्या होता है। सबसे पहले क्या करना है हमें, प्राइमरी अमाइंस पे चलते हैं, देन सेकेंडरी अमाइन का स्ट्रक्चर देखेंगे, देन टर्शरी का देखेंगे, ताकि एक साथ सभी कंफ्यूजन आपका क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, प्राइमरी अमाइंस का कंपाउंड देखते हैं। यहाँ पे लेते हैं हम प्राइमरी अमाइंस, अमाइंस का कंपाउंड, ठीक है। प्राइमरी अमाइंस क्यों बोल रहे हैं हम इसको, क्योंकि यहाँ पे है एक ही alkyl group present. Primary amines क्यों बोल रहे हैं हम इसको, क्योंकि इसके साथ है, इसके ऊपर सिर्फ एक ही अल्किल ग्रुप प्रेजेंट है, ये है आपका प्राइमरी अमाइंस, ठीक है। एक ही अल्किल ग्रुप उसके साथ प्रेजेंट है, एक ही अल्किल ग्रुप नाइट्रोजन को अटैच है, इसलिए हम इसको प्राइमरी अमाइंस बोलेंगे। दोनों साइड पे है हाइड्रोजन्स एंड ऊपर है अल्किल ग्रुप, एक ही अल्किल ग्रुप दिख रहा है, इसका मतलब क्या होता है, प्राइमरी अमाइंस होता है। तो चलिए देखते हैं इसके ऊपर हाइड्रोजन बॉन्डिंग ये वाला कंपाउंड कैसे शो करेगा, प्राइमरी अमाइंस हाइड्रोजन बॉन्डिंग कैसे शो करता है। तो देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे लेंगे हम कंपाउंड्स, अदर कंपाउंड्स, लाइक ये वाला हाइड्रोजन है, इसके साथ क्या करेंगे, एक और एक कंपाउंड लेंगे लाइक दिस, ओके। तो ये वाला कंपाउंड हमने इधर ले लिया। देन नेक्स्ट यहाँ पे भी हम सिमिलर पैटर्न से देखेंगे, यहाँ पे एक कंपाउंड ले लिया। देन नेक्स्ट यहाँ पे भी वैसे ही सिमिलर पैटर्न में देखेंगे, यहाँ पे एक और कंपाउंड हमने ले लिया। अभी देखो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ये वाले जो नाइट्रोजन है, ये वाला जो हाइड्रोजन है, ये यहाँ पे क्या करेंगे, बॉन्डिंग फॉर्म करेंगे, ठीक है। यहाँ पे भी ये वाला नाइट्रोजन, ये वाले हाइड्रोजन क्या करेंगे, बॉन्डिंग फॉर्म करेंगे। यहाँ पे भी नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन आ गए तो ये भी क्या करेंगे, इधर बॉन्डिंग फॉर्म करेंगे। तो यहाँ पे इन्होंने बॉन्डिंग फॉर्म कर दी है, ठीक है, आप यहाँ से यहाँ पे देखोगे तो एक हमने पहले अमाइन का कंपाउंड लिया, मतलब प्राइमरी अमाइन का कंपाउंड लिया। प्राइमरी अमाइन, अमाइन के कंपाउंड ने क्या किया यहाँ पे, वो टोटल तीन कंपाउंड के साथ बॉन्डिंग बना रहा है। टोटल तीन कंपाउंड के साथ बॉन्डिंग बना रहा है। ये जो आपकी बॉन्डिंग हमने यहाँ पे रिप्रेजेंट की है इसको बोलते हैं हम हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ठीक है, जो हमने पहला कंपाउंड निकाला Amines का, वो जो Amines का कंपाउंड था वो क्या कर रहा है, तीनों साइड पे वो रिप्रेजेंट कर रहा है तीन कंपाउंड के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग। जो मिडल वाला कंपाउंड था हमारा वो तीनों कंपाउंड के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग को शो कर रहा है। तो चलिए देखते हैं, ये है हमारे तीन कंपाउंड्स लाइक दिस, यहाँ पे हम इंडिकेट कर देते हैं। ये है आपका पहला कंपाउंड यहाँ पे फॉर्म हुआ है, ठीक है, यहाँ पे हुआ है हमारा सेकेंड कंपाउंड फॉर्मेशन, यहाँ पे हुआ है हमारा थर्ड कंपाउंड फॉर्मेशन। तो एक अमाइन के कंपाउंड ने फॉर्म किए हैं तीन अमाइन कंपाउंड। एक अमाइन के कंपाउंड से फॉर्मेशन हुआ है तीन अमाइन के कंपाउंड का, क्योंकि ये प्राइमरी अमाइन था, उसके पास कितने हाइड्रोजन्स थे, दो हाइड्रोजन्स थे। ठीक है, प्राइमरी Amines के पास थे दो हाइड्रोजन्स, तो उन दो हाइड्रोजन्स की वजह से एंड नाइट्रोजन की वजह से वहां पे हुए हैं तीन कंपाउंड फॉर्मेशन, तीन अमाइन के कंपाउंड और हमने फॉर्मेशन कर दिया है। ठीक है, एक कंपाउंड से फॉर्म हुआ है ये वाले तीन कंपाउंड्स, तीन अमाइन के कंपाउंड्स यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है प्राइमरी अमाइन से। सेकेंडरी अमाइन से भी देख लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे लेंगे हम सेकेंडरी Amines. सेकेंडरी अमाइन में भी क्या करेंगे हम, एक अमाइन का कंपाउंड ले लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे ले लिया हमने अमाइन का कंपाउंड। देन नेक्स्ट यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे लेंगे हम एक और अमाइन का कंपाउंड, यहाँ पे लिया हमने एक और अमाइन का कंपाउंड एंड यहाँ पे भी लेंगे हम एक और अमाइन का कंपाउंड। ठीक है, तो ये वाला भी कंपाउंड हमने यहाँ पे ले लिया। देन नेक्स्ट देखो, वो वाला जो कंपाउंड था वो बॉन्डिंग फॉर्म करेगा, यहाँ पे नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन के बीच होगी बॉन्डिंग फॉर्म, यहाँ पे भी नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन के बीच बॉन्डिंग फॉर्म होगी, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ठीक है, इस बॉन्डिंग को क्या बोल रहे हैं हम यहाँ पे, ये वाली बॉन्डिंग कौन सी है आपकी, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ठीक है, जो बॉन्डिंग नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन के बीच फॉर्म हुई है उसका नाम है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है हाइड्रोजन बॉन्डिंग का। अगर आप सेकेंडरी Amines में देखोगे तो उसमें दो अल्किल ग्रुप्स प्रेजेंट है, इसलिए हमने नाम क्या दिया है उसका, सेकेंडरी Amines बोला है उसको। तो यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है एक अमाइन कंपाउंड का एंड यहाँ पे भी फॉर्मेशन हुआ है एक अमाइन कंपाउंड का, मतलब दो अमाइन के कंपाउंड फॉर्मेशन हो चुके हैं एक अमाइन के कंपाउंड से। एक अमाइन के कंपाउंड से दो अमाइन के कंपाउंड फॉर्मेशन हुआ है यहाँ पे। एंड हम टर्शरी अमाइन भी देख लेते हैं इसके साथ साथ। तो यहाँ पे लेंगे हम टर्शरी अमाइन का कंपाउंड। टर्शरी Amines में क्या हुआ है वो देखो, यहाँ पे लेंगे हम Amines का कंपाउंड, टर्शरी अमाइंस, अमाइंस में क्या है फिर, तीन तीन अल्किल ग्रुप्स प्रेजेंट है। टर्शरी अमाइंस में तीन तीन अल्किल ग्रुप प्रेजेंट है और तीन अल्किल ग्रुप अगर होंगे वहाँ पे एक भी हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं है तो वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करेगा क्या? तीन तीन हाइड्रोजन, तीन तीन अल्किल ग्रुप है, हाइड्रोजन एक भी नहीं है, इसका मतलब वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो नहीं करेगा। नाइट्रोजन के साथ एक बॉन्डिंग फॉर्म हो सकती है, लेकिन जो भी बॉन्डिंग फॉर्म होगी वो वीकर बॉन्डिंग फॉर्म होगी, वहाँ पे स्ट्रॉन्गेस्ट कोई भी बॉन्ड फॉर्म नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये था हमारा टर्शरी अमाइंस में। तो यहाँ पे हमने देखा जो आपका प्राइमरी अमाइंस था उसने तीन तीन कंपाउंड फॉर्म किए, जो सेकेंडरी अमाइंस था उसने दो कंपाउंड फॉर्म किए, एंड जो टर्शरी अमाइंस था वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म नहीं कर रहा है किसी भी कंपाउंड के साथ, क्योंकि उसके पास कोई भी हाइड्रोजन नहीं है। क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाने के लिए तो हमारे पास हाइड्रोजन होना चाहिए, वहाँ पे हाइड्रोजन नहीं है तो वो कोई भी बॉन्डिंग फॉर्म नहीं कर रहा है, वहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म नहीं हो रही है। सिर्फ प्राइमरी अमाइंस में हुई, सेकेंडरी अमाइंस में हुई, टर्शरी अमाइंस में नाइट्रोजन से भी हो सकती है, लेकिन वो हो गया आपकी वीकर बॉन्डिंग फॉर्म, ठीक है। तो वो होगा आपका टर्शरी अमाइंस में। तो यहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस में क्या है, जब आपके कंपाउंड से जितने हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म होगी, जितनी ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म होगी, उतना उस कंपाउंड का इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होगा स्ट्रॉन्गर। जितने हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहाँ पे फॉर्म हुए हैं उतना उसका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस कैसा होगा, स्ट्रॉन्गर होगा, क्योंकि वो बहुत सारे लोगों से अपना बॉन्ड फॉर्म कर रहा है और उस बॉन्ड फॉर्म करने की वजह से उसका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स क्या बन रहा है, बहुत स्ट्रॉन्ग बन रहा है। सेकेंडरी अमाइंस में क्या है, दो ही कंपाउंड के साथ बॉन्ड फॉर्म कर रहा है, वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रहा है, तो उसका जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होगा वो थोड़ा कम होगा as comparing to primary amines. And tertiary amine के पास तो कोई भी बॉन्डिंग नहीं है, उसके पास कोई भी दोस्त नहीं है, ठीक है, क्योंकि उसके पास सभी अल्किल ग्रुप्स है, उसके पास कोई भी हाइड्रोजन नहीं है, जो हाइड्रोजन अदर कंपाउंड के साथ बॉन्डिंग बनाता है वही नहीं है उसके पास, ठीक है। तो ये वाला जो कंपाउंड था इसका जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होगा वो कैसे होगा, यहाँ पे जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है वो कैसा है, intermolecular force, forces are very strong, very strong, ठीक है, because of, because of three hydrogen bonding compounds, ठीक है, तीन कंपाउंड्स ने हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म की है, एक अमाइन से तीन तीन अमाइन के कंपाउंड फॉर्मेशन हुए, यानी उसका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जो है वो बहुत स्ट्रांग है, वेरी स्ट्रांग है। तीन तीन हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाले कंपाउंड उसने फॉर्म किए। देन जो सेकेंडरी अमाइंस का जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है वो कैसे होगा फिर, intermolecular forces are moderate. यहाँ पे जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होगा वो मॉडरेट होगा, ठीक है, थोड़ा सा कम होगा as comparing to primary amines, क्योंकि प्राइमरी अमाइंस ने तीन तीन कंपाउंड फॉर्म किए थे, तीन कंपाउंड के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म की थी। सेकेंडरी अमाइंस ने सिर्फ दो ही कंपाउंड्स के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म की है, तो उसका इंटरमॉलिक्यूलर जो फोर्स होगा, जो बॉन्डिंग होगी अदर कंपाउंड के साथ, जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है वो थोड़ी कम है, मतलब मॉडरेट है। एंड टर्शरी अमाइंस क्या है भाई, वहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कैसा है, बहुत वीकर है। यहाँ पे जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है आर वीक, वहाँ पे बहुत कम इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, मतलब बहुत इंटरमॉलिक्यूलर जो फोर्स है वो वीक है, क्योंकि वहाँ पे कोई भी हाइड्रोजन नहीं है जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना सकता है अदर कंपाउंड के साथ, ठीक है, इसीलिए उसका जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होगा, जो बॉन्डिंग होगी वो बहुत कम है। तो ये था हमारा इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस का कंसेप्ट, जिसमें हमने देखा प्राइमरी अमाइंस सबसे ज़्यादा इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होता है उसके अंडर में, वो बहुत स्ट्रॉन्गर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स शो करता है, बिकॉज वो तीन तीन कंपाउंड फॉर्मेशन कर रहा है हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से, तीन तीन कंपाउंड फॉर्मिंग हो रहे हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग से। सेकेंडरी अमाइंस में दो ही कंपाउंड फॉर्म हो रहे हैं तो उसका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होगा मॉडरेट। एंड टर्शरी अमाइंस में कोई भी फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस हाइड्रोजन बॉन्डिंग से फॉर्म नहीं हो रहे, इसका मतलब उसका जो फोर्स होगा इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स वो कैसे हो रहा है, वीक है। तो ये था हमारा पहले फिजिकल प्रॉपर्टी का कंसेप्ट जो थी आपकी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। देन नेक्स्ट देखते हैं बॉइलिंग पॉइंट का कंसेप्ट, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट का जो कंसेप्ट है वो इसी पार्ट पे डिपेंडेंट है, तो वो भी देख लेते हैं हम। यहाँ पे हमने देखा कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जो है वो प्राइमरी अमाइंस का सबसे ज़्यादा है। इंटरमॉलिक्यूलर जो फोर्स है वो प्राइमरी अमाइंस का सबसे ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पे तीन तीन कंपाउंड के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग हुई है। तो यहाँ पे देखो बॉइलिंग पॉइंट देख रहे हैं, अभी हम सेकंड कंपाउंड पे चल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ही हम सेकंड कंपाउंड भी डिस्कस कर रहे हैं अभी, वो है आपका बॉइलिंग पॉइंट का, ठीक है। तो बॉइलिंग पॉइंट के कंसेप्ट में क्या हो रहा है वो देखो। यहाँ पे देखा हमने इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स था सबसे ज़्यादा प्राइमरी अमाइंस में, ठीक है। इंटरमॉलिक्यूलर जो फोर्स था वो सबसे ज़्यादा था प्राइमरी अमाइंस में, ठीक है। यहाँ पे जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स था वो सबसे ज़्यादा था, क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग ज़्यादा बन रही थी, तीन तीन कंपाउंड फॉर्मेशन हो गए थे हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से। तो यहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है बहुत ज़्यादा, बहुत स्ट्रॉन्ग, और इसी स्ट्रॉन्ग फोर्स को ब्रेक करने के लिए, इसी स्ट्रॉन्ग फोर्स को ब्रेक करने के लिए, उन बॉन्डिंग को ब्रेक करने के लिए टेम्परेचर कैसे लगेगा, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर लगेगा, मतलब बॉइलिंग पॉइंट कैसे होगा उसका, बहुत ज़्यादा हाई बॉइलिंग पॉइंट लगेगा उन कंपाउंड को ब्रेक करने के लिए, क्योंकि उनके बीच जो बॉन्डिंग है वो बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग है, ठीक है। तो उनको हम इजीली ब्रेक नहीं कर सकते, इसीलिए उनको ब्रेक करने के लिए जो टेम्परेचर लगेगा, जो बॉइलिंग पॉइंट लगेगा वो बहुत ज़्यादा लगेगा, बॉइलिंग पॉइंट वहाँ पे बहुत ज़्यादा नीडेड है। तो यहाँ का जो कंपाउंड होगा इसका बॉइलिंग पॉइंट होगा सबसे ज़्यादा, ठीक है। यहाँ पे boiling point Boiling point is also increases. Boiling point भी यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है। क्यों? बॉइलिंग पॉइंट इसका भी सबसे ज़्यादा हाई है, boiling point is also high. Boiling point जो है उसका वो भी हाई लगेगा। हाई क्यों लग रहा है? क्योंकि प्राइमरी अमाइंस में जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज है, मतलब जो बॉन्डिंग फॉर्म हुई है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म हुई है, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स उनके बीच बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और ऐसे फोर्स को ब्रेक करने के लिए, ऐसे बॉन्डिंग को ब्रेक करने के लिए टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा लगेगा और बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत ज़्यादा नीडेड है। ठीक है, टेम्परेचर और बॉइलिंग पॉइंट उसके लिए सबसे ज़्यादा लगेगा, हाई बॉइलिंग पॉइंट वहाँ पे नीडेड है। देन हम सेकेंडरी अमाइंस अगर देखें तो सेकेंडरी अमाइंस में क्या है, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग कम है, दो ही कंपाउंड फॉर्म हुए थे, यहाँ पे तीन तीन थे, यहाँ पे दो ही कंपाउंड फॉर्म हुए हैं, तो दो कंपाउंड फॉर्म थे, इसका मतलब इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कैसे था उनके बीच, मॉडरेट था, कम था थोड़ा सा as comparing to primary amines, तो वो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स मॉडरेट था। बॉइलिंग पॉइंट भी कैसे लगेगा फिर, उनके बीच ज़्यादा कुछ ऐसी स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग नहीं है, तो उनको बॉइलिंग पॉइंट भी वैसे ही लगेगा भाई, बॉइलिंग पॉइंट भी उनका मॉडरेट ही होगा, ज़्यादा कुछ बॉइलिंग पॉइंट नहीं लगेगा। अगर उनके बीच फोर्सेस ही मॉडरेट फॉर्म में है, बॉन्डिंग ही मॉडरेट फॉर्म में हुई है, तो वहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट भी वैसे ही लगेगा। बॉइलिंग पॉइंट इज मॉडरेट, ठीक है, ज़्यादा कुछ हाई बॉइलिंग पॉइंट वहाँ पे नीडेड नहीं है क्योंकि वहाँ पे दो ही बॉन्ड फॉर्म हुए हैं। टर्शरी अमाइंस पे अगर हम जाए तो वहाँ पे कोई भी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स नहीं है, कोई भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म नहीं हुई है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स वहाँ पे बहुत वीक है। अगर बॉन्डिंग ही नहीं है तो बॉइलिंग पॉइंट भी ज़्यादा क्यों लगेगा भाई, बॉइलिंग पॉइंट भी वहाँ पे सबसे लेस रिक्वायर्ड होगा। ठीक है, तो यहाँ पे भी लिख देते हम बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज, यहाँ पे होगा बॉइलिंग पॉइंट सबसे डिक्रीज और लेस, क्योंकि वहाँ पे कोई भी बॉन्डिंग नहीं है। अगर बॉन्डिंग ही नहीं है, अगर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ही नहीं है, तो उसका, उनका जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो भी सबसे कम होगा, सबसे लेस बॉइलिंग पॉइंट वहाँ पे लगेगा। तो ये था हमारा बॉइलिंग पॉइंट का कंसेप्ट। इसी कंसेप्ट के ऊपर हमने बॉइलिंग पॉइंट भी देख लिया, जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म हुई थी उसके बेसिस पे, जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस फॉर्म हुए थे उसके बेसिस पे ही हमने बॉइलिंग पॉइंट का कंसेप्ट भी देख लिया। तो इसके ऊपर हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो चलिए primary, secondary and tertiary amines के ऊपर हमारे पास कुछ आपको टेक्स्ट बुक में दिए हुए एग्जाम्पल्स हैं, वो भी देखते हैं हम। तो चलिए जो सबसे पहला एग्जाम्पल दिया है वो देखते हैं। यहाँ पे दिया है आपको टेक्स्ट बुक में N C four H nine N H two, then उसके बाद एग्जाम्पल दिया है C two H five, C two H five N H C two H five. Then उसके बाद एग्जाम्पल दिया है आपको C two H five N C H three C H three. Okay, तो ये तीन एग्जाम्पल्स आपको दे के रखे। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे एन एच ग्रुप को एक ही कंपाउंड अटैच है, मतलब ये वाला कंपाउंड कौन सा आएगा आपका, ये वाला है प्राइमरी अमाइंस, क्योंकि एक ही कंपाउंड अटैच है, एन के कंपाउंड से एक ही अल्किल ग्रुप अटैच है। देन नेक्स्ट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे दो दो अल्किल ग्रुप अटैच है, ठीक है, यहाँ पे दो दो अल्किल ग्रुप अटैच है एन से, तो यहाँ पे ये आएगा आपका सेकेंडरी अमाइंस, क्योंकि वहाँ पे दो दो अल्किल ग्रुप अटैच है। यहाँ पे अगर आप देखोगे थर्ड स्ट्रक्चर में तो यहाँ पे है आपके तीन तीन अल्किल ग्रुप अटैच, ठीक है, यहाँ पे है तीन तीन अल्किल ग्रुप अटैच। तो ये वाला कौन सा कंपाउंड आएगा फिर आपका टर्शरी अमाइंस, क्योंकि वहाँ पे है तीन तीन ग्रुप अटैच। तो यहाँ पे देखा हमने primary amine, secondary amines and tertiary amines. तो यहाँ पे जो आपका मॉलिक्यूलर मास है, अगर यहाँ पे देखोगे तो सी फोर एच नाइन है, मतलब टोटल फोर कार्बन्स वाला कंपाउंड है। यहाँ पे C two H five, C two H five मतलब ये भी फोर कार्बन्स वाला कंपाउंड है। यहाँ पे है सी टू एच फाइव, ये हो गए दो, और ये वाला तीन, ये वाला फोर, मतलब यहाँ पे भी टोटल फोर कार्बन्स प्रेजेंट है। तीनों के अंडर में फोर कार्बन्स प्रेजेंट है, लेकिन स्ट्रक्चर कैसा है उनका, जो पहला था वो प्राइमरी अमाइन था, जो दूसरा है वो सेकेंडरी अमाइन से, जो तीसरा है वो टर्शरी अमाइन से। यहाँ पे अगर हम इनके मॉलिक्यूलर मास देखें वो भी सिमिलर है, क्योंकि अगर number of carbon atom similar है तो उनका जो मॉलिक्यूलर मास होगा वो भी सिमिलर है। तो इन तीनों कंपाउंड्स का मॉलिक्यूलर मास भी सिमिलर है, ठीक है, सेवेंटी थ्री उनका मॉलिक्यूलर मास है। जो यहाँ पे देखेंगे अगर हम तो यहाँ पे उनका मॉलिक्यूलर मास भी आपको सिमिलर दिखेगा, वो भी लिख लेते हैं हम, ठीक है। मॉलिक्यूलर मास इसका भी है सेवेंटी थ्री, इसका भी है सेवेंटी थ्री, इसका भी है सेवेंटी थ्री। तो अभी हमें देखना है उनके बॉइलिंग पॉइंट के कंसेप्ट के बारे में, ठीक है। तो बॉइलिंग पॉइंट कैसे बढ़ेगा, अभी हमने देख लिया था कि primary amine, secondary amine and tertiary amines में हुआ क्या था। जो आपका प्राइमरी अमाइंस था उन उसने हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म की थी और उनका जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स था वो भी सबसे ज़्यादा था, स्ट्रॉन्ग था, क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग ज़्यादा कंपाउंड फॉर्म हो चुके थे, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से ज़्यादा कंपाउंड फॉर्म हुए थे। इसका मतलब क्या था, उनके बीच जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स था वो बहुत ज़्यादा था, और ऐसे स्ट्रॉन्ग इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स को ब्रेक करने के लिए बॉइलिंग पॉइंट कैसे लगेगा, ऐसे स्ट्रॉन्गर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स को ब्रेक करने के लिए बॉइलिंग पॉइंट कैसे लगेगा, बहुत ज़्यादा हाई लगेगा। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट किसका होगा फिर, यहाँ पे सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा आपका प्राइमरी अमाइंस का। क्यों? क्योंकि प्राइमरी अमाइंस ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो कर रहे, स्ट्रॉन्गर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, और ऐसे स्ट्रॉन्गर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स को ब्रेक करने के लिए जो बॉन्ड लग, जो आपको बॉइलिंग पॉइंट लगने वाला है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉइलिंग पॉइंट लगने वाला है। देन नेक्स्ट जो कंपाउंड था हमारा सेकेंडरी अमाइंस, उसमें दो ही कंपाउंड फॉर्म हो रहे थे हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स उसका मॉडरेट था, तो बॉइलिंग पॉइंट भी क्या हो गया था उसका, कम हो गया था। देन नेक्स्ट जो आपका टर्शरी अमाइंस था, टर्शरी अमाइंस में क्या हुआ था, तीन तीन अल्किल ग्रुप थे, हाइड्रोजन एक भी नहीं था। अगर हाइड्रोजन ही नहीं है तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग कैसे फॉर्म होगी? अगर हाइड्रोजन ही नहीं है तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग कैसे फॉर्म होगी? और ये नाइट्रोजन हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करेगा भी तो, तो वो बहुत वीकर हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करेगा, ठीक है। तो ये वाला जो टर्शरी अमाइंस था, यहाँ पे जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स था वो बहुत ज़्यादा वीक था। अगर फोर्स ही नहीं है, अगर उनके बीच कोई बॉन्डिंग ही नहीं है तो बॉइलिंग पॉइंट भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा कम लगेगा। तो यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट भी है सबसे कम। तो ये देखे हमने कुछ एग्जांपल्स बॉइलिंग पॉइंट के बेसिस के ऊपर जो थे आपके primary amine, secondary amine and tertiary amines में, ठीक है। देन नेक्स्ट देखते अगर ये तो हमने बॉइलिंग पॉइंट देख लिया, जब आपका जो ग्रुप होगा, फंक्शनल ग्रुप होगा वो अमाइंस होगा, मतलब primary amine, secondary amine, tertiary amines. हम अभी देखते कि अगर फंक्शनल ग्रुप बदल गया तो, यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप सिमिलर था N H two, N H two, N H two, अगर फंक्शनल ग्रुप ही बदल गया तो, तो क्या करोगे, बॉइलिंग पॉइंट को कैसे डिसाइड करोगे, तो वो भी देखते हैं हम। तो चलिए गाइस बॉइलिंग पॉइंट देखते हैं अभी। सिमिलर फॉर्मेट होगा फंक्शनल ग्रुप का, ग्रुप का तो वो हमने देख लिया कि अगर एन एच टू होगा primary amine, secondary amine, tertiary amines तो उससे हमें पता चल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर फंक्शनल ग्रुप बदल गया तो, अलग अलग फंक्शनल ग्रुप्स आ गए तो फिर क्या करोगे, तो चलिए वो भी देख लेते हैं कि कैसे डिसाइड करना है कि किसका बॉइलिंग पॉइंट होगा सबसे ज़्यादा। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है आपको ऑर्डर पता होनी चाहिए कि बॉइलिंग पॉइंट कैसे इंक्रीज होते जाएगा या कैसे डिक्रीज होते जाएगा। तो चलिए ऑर्डर देखते हैं उसके लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले जो आपका कार्बोक्सिलिक एसिड है, ओके, तो ये है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड का जो आपका बॉइलिंग पॉइंट होगा वो होगा सबसे ज़्यादा, ठीक है। नेक्स्ट कार्बोक्सिलिक एसिड के बाद जो आएगा वो है आपका अल्कोहल्स, ओके। अल्कोहल के बाद जो आएगा वो है आपका अमाइंस, अमाइंस के बाद जो आएगा वो है आपका इधर alkane. Alkane then amine then alcohol then carboxylic acid. तो ये है सही ऑर्डर। कार्बोक्सिलिक एसिड का जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो होगा सबसे ज़्यादा, अल्केन का जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो होगा सबसे लोएस्ट बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप भी देख लेते हैं। अल्केन यानी क्या होगा यहाँ पे आर एच, ठीक है। नेक्स्ट अमाइन का मतलब क्या होता है R N H two, then next alcohol का मतलब क्या होता है R O H, then next carboxylic acid का मतलब क्या होता है आर सी ओ ओ एच, ठीक है। तो ये है हमारी सही ऑर्डर, सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा कार्बोक्सिलिक एसिड का, देन नेक्स्ट होगा अल्कोहल का, देन नेक्स्ट अमाइन का, देन नेक्स्ट अल्केन का। तो ये वाली ऑर्डर अगर आपको पता होगी तो अगर फंक्शनल ग्रुप भी आ जाएंगे बॉइलिंग पॉइंट के कंसेप्ट में तो आप यूँ बता दोगे कि किसका बॉइलिंग पॉइंट होगा सबसे ज़्यादा, क्योंकि वहाँ पे ऑर्डर ही तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसके ऊपर कुछ और एग्जाम्पल्स आपको दिए वो भी देख लेते हैं, कैसे एग्जाम्पल्स है जो आपके टेक्स्ट बुक में आपको दिए हैं। सबसे पहला वाला एग्जाम्पल है C two H five C O O H, ठीक है। देन नेक्स्ट वाला जो एग्जाम्पल है N C four H nine O H वाला एग्जाम्पल है। देन नेक्स्ट जो थर्ड एग्जाम्पल दिया है वो है C H three, then next N carbon, then C H three attach है उसको, इधर से भी सी एच थ्री अटैच है एंड एन एच टू का ग्रुप अटैच है, ठीक है। तो ये तीन एग्जाम्पल्स देखते हैं हम इसमें कि अगर उसके ऊपर जो फंक्शनल ग्रुप्स आ चुके हैं तो उनके डिपेंडेंट हम कैसे उसका बॉइलिंग पॉइंट बता सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अभी ग्रुप पहचानो भाई, यहाँ पे ग्रुप, ठीक है, यहाँ पे है आपका acid group present, R C O O H acid group present है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अल्कोहल का ग्रुप प्रेजेंट है, और अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे अमाइन का ग्रुप प्रेजेंट है। ऊपर है आपका एसिड का group present, then next O H का group present, then next N H two का ग्रुप प्रेजेंट है। तीन तीन आपके फंक्शनल ग्रुप्स प्रेजेंट है। तो इसके ऊपर आपका बॉइलिंग पॉइंट तो यो डिसाइड हो जाएगा, क्योंकि अभी आपको ऑर्डर तो पता है कैसी ऑर्डर है। जिसके, जिस कंपाउंड के अंदर में आपका एसिड ग्रुप प्रेजेंट है, कार्बोक्सिलिक एसिड प्रेजेंट है, उसका बॉइलिंग पॉइंट होगा सबसे ज़्यादा, उसका बॉइलिंग पॉइंट होगा सबसे ज़्यादा, क्योंकि ऑर्डर में उसका ही बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा है भाई। तो जिस कंपाउंड में आपका एसिड ग्रुप प्रेजेंट है उसका बॉइलिंग पॉइंट होगा सबसे ज़्यादा। देन नेक्स्ट जिसके पास अल्कोहल है, अल्कोहल का ग्रुप है, तो वो कैसे आएगा, सेकेंड लार्ज में आएगा, ठीक है। थोड़ा कार्बोक्सिलिक एसिड से उसका जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं जिसके पास अमाइन ग्रुप है, जिसके पास अमाइन ग्रुप है तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो और कम हो जाएगा। मतलब इनका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कैसे हुआ है, जब हम ऐसे आए हैं नीचे, ऊपर से नीचे आए, टॉप से बॉटम आए, तो उनका बॉइलिंग पॉइंट क्या हो गया, यहाँ पे डिक्रीज हो गया, ठीक है। यहाँ पे उसका बॉइलिंग पॉइंट हो गया था डिक्रीज। तो ये था हमारा बॉइलिंग पॉइंट का कंसेप्ट, जिसमें हमने सिमिलर ग्रुप अगर अटैच होगा तो वो भी हमें पता चल गया, और अगर डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप अटैच होंगे तो वो भी हमने पता कर लिया कि किस ऑर्डर से हमें पता लगाना है कि बॉइलिंग पॉइंट कैसे हम डिसाइड करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी में। आपका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस के बारे में हमने देख लिया, बॉइलिंग पॉइंट के बारे में देख लिया। देन जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी के बारे में हमें देखना है वो है आपकी सोल्यूबिलिटी की, ठीक है। अमाइंस की सोल्यूबिलिटी देखनी है अभी, सोल्यूबिलिटी ऑफ अमाइंस, ठीक है। सोल्यूबिलिटी ऑफ अमाइंस के बारे में देखते हैं। सोल्यूबिलिटी में क्या होता है, सोल्यूबिलिटी का कहना क्या है कि कोई भी कंपाउंड सोल्यूबिलिटी में वो कह रहा है कि फॉर एग्जांपल अभी अमाइंस का देख रहे हैं तो अमाइंस का ही देखते हैं। अमाइंस अगर सोल्यूबल होना है वाटर में तो अमाइंस कैसे सोल्यूबल होगा वाटर में? वाटर उसको तभी अलाउ करेगा जब वो वाटर के साथ इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएगा। वाटर अमाइंस को तभी अपने अंदर अलाउ करेगा सोल्यूबल होने के लिए जब वो वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएगा, मतलब इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखते अमाइंस जो होते हैं वो कैसे फॉर्म करते हैं उसकी बॉन्डिंग, उसके लिए कुछ पहले लिख लेते हैं हम यहाँ पे जो उसके इंपॉर्टेंट है डिस्क्रिप्शन में, सोल्यूबिलिटी में, ठीक है। जो Amines का कंपाउंड है, amines ability, amines ability to form hydrogen bond, to form hydrogen bond with water molecule, with water molecule. So form water molecule, so lower aliphatic amines, lower aliphatic amines are water soluble, ठीक है। Then next, next point भी देख लेते, solubility of, solubility decreases with increasing, solubility decreases with increasing alkyl group, ठीक है। तो ये वाले दो पॉइंट पहले हम देखते हैं, डिस्कस करते। जो Amines होते, Amines के अंडर कैपेबिलिटी होती है कि वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करेंगे वाटर मॉलिक्यूल के साथ। तो कैसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करते हैं वो देखते हैं। यहाँ पे लेंगे हम सबसे पहले Amines का कंपाउंड, ठीक है। तो ये ले लिया हमने यहाँ पे अमाइन का कंपाउंड, ठीक है। प्राइमरी अमाइन लिया है, क्योंकि प्राइमरी Amines क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि एक ही अल्किल ग्रुप ऐड है भाई यहाँ पे। तो ये है आपका primary amine. Primary amines, then amines में कैसी कैपेबिलिटी है हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाने की, किसके साथ, वाटर मॉलिक्यूल के साथ। तो यहाँ पे क्या लेने वाले हम वो देखो अभी यहाँ पे ओ, then next इसको यहाँ पे है दो हाइड्रोजन ऐड, क्योंकि एच टू ओ का फॉर्मूला होता है आपका वाटर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे भी क्या करेंगे हम, यहाँ पे भी दो वाटर मॉलिक्यूल लेंगे मतलब, ठीक है। Then next यहाँ पे क्या होगा वो देखो, यहाँ पे भी लिया हमने एच टू ओ। Then next इसके बाद क्या हुआ वो देखो, ये वाला ऑक्सीजन बॉन्ड फॉर्म करेगा हाइड्रोजन के साथ, ये वाला हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करेगा इस वाले ऑक्सीजन के साथ, ये वाला नाइट्रोजन बॉन्ड फॉर्म करेगा हाइड्रोजन के साथ, ठीक है। ऐसा क्यों हो रहा है वो देखो, इसके ऊपर चार्जेस मेंशन करते। हाइड्रोजन होता है हमेशा पॉजिटिव नेचर का, इसके लिए डेल्टा पॉजिटिव, उसके बाजू वाला हमेशा होता है निगेटिव, ऑक्सीजन के ऊपर निगेटिव चार्ज, इधर नाइट्रोजन के ऊपर भी निगेटिव चार्ज। ये वाला जो हाइड्रोजन है वो अगेन पॉजिटिव, यहाँ पे ऑक्सीजन के ऊपर निगेटिव चार्ज। Then next ये वाला जो नाइट्रोजन है वो है निगेटिव, then ये वाला हाइड्रोजन कैसे आएगा, पॉजिटिव नेचर का आएगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं जो आपका प्राइमरी अमाइन का कंपाउंड है, प्राइमरी अमाइन, अमाइन के कंपाउंड ने यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म की है, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म की है वाटर मॉलिक्यूल के साथ। यानी इसका मतलब क्या होता है, वो अमाइंस वाटर मॉलिक्यूल के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहाँ पे बना रहा है, इसका मतलब वो वाटर के अंदर में सोल्यूबल है, वाटर के अंदर में वो सोल्यूबल हो रहा है क्योंकि वो वाटर के साथ क्या बना रहा है, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग वो वाटर के साथ बना रहा है, इसका मतलब वो वाटर में सोल्यूबल है। एंड then next point देखते हैं अभी, solubility decreases with increasing alkyl groups. Solubility कम होती जाएगी, सोल्यूबिलिटी डिक्रीज होती जाएगी कब, इंक्रीज अल्किल ग्रुप्स। जब अल्किल ग्रुप बढ़ते जाएंगे तब सोल्यूबिलिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी। यानी प्राइमरी अमाइंस तो हमने देख लिया भाई, अभी सेकेंडरी अमाइंस भी देख लेते। ये था आपका primary amines, okay. Secondary amines में देखते हैं, जो आपका सेकंड पॉइंट है वो तभी एक्सप्लेन हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि वहां पे बोला है solubility decreases when increasing alkyl group. जब आपके अल्किल ग्रुप्स बढ़ेंगे तब सोल्यूबिलिटी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। क्यों, वो भी देखते हैं। यहाँ पे सेकेंडरी अमाइन का स्ट्रक्चर देखते हैं। सबसे पहले ये ले लिया हमने यहाँ पे सेकेंडरी अमाइंस। सेकेंडरी अमाइंस इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे क्या है, दो अल्किल ग्रुप्स प्रेजेंट है, इसीलिए वो है आपका सेकेंडरी अमाइन का स्ट्रक्चर। देन नेक्स्ट यहाँ पे लेंगे हम वाटर मॉलिक्यूल, ओके, यहाँ पे लिया हमने वाटर मॉलिक्यूल। देन नेक्स्ट यहाँ पे लेंगे हम अगेन एक वाटर मॉलिक्यूल। देन नेक्स्ट उसके ऊपर दे देंगे हम चार्जेस। ऑक्सीजन के ऊपर होता है निगेटिव चार्ज, हाइड्रोजन के ऊपर होता है पॉजिटिव चार्ज, नाइट्रोजन के ऊपर होता है निगेटिव चार्ज। अगेन यहाँ पे हाइड्रोजन के ऊपर होगा पॉजिटिव चार्ज, ऑक्सीजन के ऊपर होगा निगेटिव चार्ज। देन नेक्स्ट यहाँ पे होगी bonding formation, intermolecular hydrogen bonding यहाँ पे फॉर्मेशन होगी। तो ये बना दिया हमने एक बॉन्ड, यहाँ पे बना दिया एक बॉन्ड, तो यहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म हो गई, ठीक है। तो ये वाला था हमारा प्राइमरी अमाइन का कंपाउंड, जिसमें हमने देखा कि यहाँ पे टोटल तीन तीन कंपाउंड के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रही थी। यहाँ पे सेकेंडरी अमाइंस में क्या देखा हमने, दो कंपाउंड्स के साथ आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहाँ पे बन रही है क्योंकि वो सेकेंडरी अमाइंस है। उसके अल्किल ग्रुप्स बढ़ गए, मतलब उसकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या हो गई, अगर अल्किल ग्रुप्स बढ़ गए तो उसकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या हो गई, कम हो गई। अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कम हो गई है इसका मतलब क्या होगा, अल्किल ग्रुप्स बढ़ने की वजह से आपकी सोल्यूबिलिटी भी डिक्रीज हो रही है। जैसे जैसे अल्किल ग्रुप बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे सोल्यूबिलिटी डिक्रीज होती जाएगी। यानी जो आपका नेक्स्ट वाला कंपाउंड है टर्शरी अमाइंस का, तो टर्शरी अमाइंस में क्या होता है भाई, वहाँ पे तो नाइट्रोजन को अटैच टोटल थ्री अल्किल ग्रुप्स होते हैं, लाइक दिस, तीन तीन अल्किल ग्रुप्स प्रेजेंट है वहाँ पे, तीन तीन अल्किल ग्रुप्स प्रेजेंट है, कोई भी हाइड्रोजन नहीं है, इसका मतलब हाइड्रोजन बॉन्डिंग वहाँ पे नहीं होगी। इसका मतलब वहाँ पे जो सोल्यूबिलिटी है वो कंपाउंड टर्शरी अमाइंस के कंपाउंड वाटर के अंदर में सोल्यूबल नहीं होंगे क्योंकि वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग ही फॉर्म नहीं कर रहे।
Amines तभी सोल्यूबल होता है जब उसके अंदर में कैपेबिलिटी हो कि वो वाटर मॉलिक्यूल के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना के वाटर में सोल्यूबल हो सके। लेकिन टर्शरी अमाइन के पास कोई भी हाइड्रोजन नहीं है तो वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं बनाएगा और वो वाटर के अंदर में सोल्यूबल भी नहीं होगा फिर, ठीक है। सेकेंडरी अमाइंस सोल्यूबल होगा लेकिन उतना ज़्यादा नहीं होगा, मॉडरेटली सोल्यूबल होगा। प्राइमरी अमाइंस जल्दी सोल्यूबल हो जाएगा, हाईली सोल्यूबल होगा क्योंकि ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना रहा है ज़्यादा कंपाउंड्स के साथ। तो ये थी आपकी थर्ड फिजिकल प्रॉपर्टी अमाइन के लिए जिसका नाम था सोल्यूबिलिटी, ठीक है। देन नेक्स्ट पार्ट हम नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। So thank you so much guys for watching this video. Please do like, share, comment and subscribe our channel. Thank you so much.